10 अक्टूबर को एक ऐसा बड़ा आंदोलन होने जा रहा है जिसमें दावा किया जा रहा है कि 10 से 15 हजार लोग कलेक्ट्रेट की तरफ कूच करेंगे। मुद्दा सरकारी अस्पतालों की जो सेवाएं हैं वो चरमराई हुई हैं, जो प्राइवेट अस्पताल है उन पर भी सवाल खड़े किए जा रहे हैं और जो प्राइवेट स्कूल हैं वो भी इस बार निशाने पर रहेंगे। क्या पूरा आंदोलन है जो एक साल पहले आंदोलन हुआ उससे ही आंदोलन किस तरीके से अलग होगा, इसी पर हम बात कर लेते हैं समाजवादी पार्टी के विधायक अतुल प्रधान जो इस आंदोलन की अगुवाई करने जा रहे हैं। अतुल जी, मुझे एक बात बताइए, 10 से 15 हजार आदमी बहुत होता है?
लेकिन मेरठ तो बहुत बड़ा है। मेरठ में तो स्वास्थ्य सेवाओं का हाल देखिए आप, क्या किया एक दिन में अगर जितने मरीज परेशान होते हैं अगर वही उनके परिजन निकल के आ जाएं तो शायद कलेक्ट्रेट के आसपास की कोई सड़क नहीं बचेगी जो भर नहीं जाएगी। तो हम लोग जो सालों साल से जिनके लिए लड़ाई लड़ रहे हैं, मैं आपके चैनल के माध्यम से उनसे अपील करूंगा कि ये विषय जनता का है, ये विषय आप लोगों का है, ये विषय सिर्फ मेरा नहीं है। क्योंकि मैं तो जनता का एक प्रतिनिधि हूँ, उस नाते मैं जनता की हर उस समस्या को उठाना चाहता हूँ सरकार के सामने जिससे वो परेशान है। हमने जब एक साल पहले आंदोलन किया था, उसकी सफलता का आ, तो मैं यही जानता हूँ कि उसकी सफलता तो इसी चीज़ से थी, कम से कम हमें ये लगा कि हमने कुछ किया और जनता को भी ये महसूस हुआ कि पहली बार उनके विषय पर किसी एक व्यक्ति ने लड़ाई लड़ी। तो हम लोग जहाँ सदन में विधायक चुनकर गए हैं तो मेरा विषय सीधा क्लियर रहता है सदन में भी और सड़क पर भी कि जनता ने जिस विश्वास के साथ हमें विधायक चुना है उनके विश्वास पर हम लोग खरे उतरें। और जनता इस समय त्रस्त है, आप देखेंगे चिकित्सा और शिक्षा से जितनी जिस तरीके से महंगाई बढ़ी है, उस महंगाई में सबसे ज़्यादा अगर किसी को परेशानी दुख कष्ट देने वाली चीज़ है तो चिकित्सा व्यवस्था और साथ साथ पढ़ाई बच्चों की। आप किसी अस्पताल में पूछिए, मैंने पहले नाम दिया था ये लूट का जो तंत्र है बंद हो, प्राइवेट अस्पतालों की लूट बंद होनी चाहिए। लेकिन मैंने अब की बार ये भी रखा कि अगर सरकारी सहूलतें बढ़ जाएंगी, अगर सरकारी अस्पताल ठीक हो जाएंगे, वहाँ पर ठीक समय पर लोग डॉक्टर देखने लगेंगे, जांच ठीक से होने लगेंगी, दवाइयाँ ठीक से मिलने लगेंगी, तो निश्चित रूप से जो प्राइवेट अस्पतालों की लूट है इस पर अंकुश लग सकेगा। लेकिन जब सरकारी अस्पताल बदहाली में है, इस कारण से ही ये प्राइवेट अस्पतालों को लूटने का मौका मिलता है। जब सरकारी स्कूल बदहाली में है, इसी कारण से ये आपके निजी स्कूलों को लूटने का मौका मिलता है। जहाँ तक आपने बात की संख्या की, मैं निश्चित रूप से कह सकता हूँ दस तारीख का आंदोलन मेरठ में ऐतिहासिक होने जा रहा है। और मुझे महसूस होती है ये बात कि जिस तरीके से जनता परेशान है अपने इन विषयों को लेकर, इससे सरकार भी सजग होगी और निश्चित रूप से सरकार को अपना कोई ना कोई नियम बनाना पड़ेगा और बदलनी पड़ेंगी कुछ चीज़ें।
अभी आपने एक बात कही थी, डॉक्टर की संपत्ति पर नजर है आपकी, आप कह रहे थे।
देखिए, कई बार जैसे भारतीय जनता पार्टी के लोग हैं, अभी सरकार ने एक सर्कुलर निकाला था कि जो सरकारी कर्मचारी हैं अपने आय का ब्यौरा दें, लेकिन पिछले सात सालों में नहीं दिया, फिर समय बढ़ा दिया सरकार ने कि वो नहीं दे पा रहे हैं। मैंने भी ये बात कही थी, आपको ध्यान होगा कलेक्ट्रेट में आप भी होगे पहली बार, कि मैंने सार्वजनिक रूप से आकर बाकायदा प्रेस के सामने आकर अपनी संपत्ति का, अपनी पत्नी, अपने बच्चों का संपत्ति का ब्यौरा दिया था कि मैंने क्या-क्या धन संपदा मेरे पास है, है या नहीं है। और मैंने डॉक्टरों से मांग की थी कि वो भी अपने पंद्रह साल, बीस साल, पच्चीस साल का हिसाब ना दें, सिर्फ तीन साल जो पिछले गए हैं उनका हिसाब दे दें कि कितनी विदेश यात्राएं की हैं बड़े डॉक्टर्स ने, कितने गिफ्ट उनको मिले हैं और क्या-क्या संपत्ति इतने समय में उन्होंने अर्जित की या कितना धन कमाया। लेकिन किसी का जवाब पूरे मेरठ में किसी एक डॉक्टर ने नहीं दिया था।
क्या लग रहा है फिर इसके पीछे, क्यों नहीं जवाब दे रहे?
जवाब इसलिए नहीं दे रहे कि अकूत संपत्ति है। आप देखिए किसी अस्पताल में जाकर, मैंने अभी पिछले दिनों मेरे पास फोन आ रहा था, जिस इंजेक्शन की कीमत खैर नगर में नॉर्मली दुकान पर जहां पर दवाइयां मिलती हैं उसी साल्ट की दवाई, उसी इंजेक्शन की कीमत पाँच सौ रुपये है और अस्पताल में जाओगे तो पाँच हज़ार रुपये है। तो आप सोचिए, जब दस दस गुना पैसा लूटा जा रहा है, जेब खाली की जा रही है, सामने वाले की स्थिति नहीं देखी जा रही। पहले डॉक्टर्स लोग, जिसको भगवान का दर्जा हम आज भी देते हैं, सारे डॉक्टर्स से लड़ाई नहीं है ये, ये लड़ाई किसी संस्थान से नहीं है, ये लड़ाई आईएमए से नहीं है, मैं फिर क्लियर कर दूं, ये हमारी लड़ाई व्यवस्था से है। और हम सरकार से मांग कर रहे हैं कि उन्हें कानून बनाना चाहिए कि ऐसी सस्ती से सस्ती दवाइयां लेने का मरीज को मौका मिले। और जांच, जब आपने लैब को सबको परमिशन दे रखी है तो कहीं से भी जांच करा के लाए, जहां सस्ती होगी वहां से हो।
लेकिन लेकिन जैसे ही आप आंदोलन करेंगे फिर डॉक्टर भी तो आंदोलन की राह पे आ जाते हैं, और इस बार आपने स्कूलों को भी जोड़ दिया इसमें।
देखिए, मेरा एक कहना है, डॉक्टर्स को हमारा साथ देना चाहिए। डॉक्टर्स जो अच्छे डॉक्टर्स हैं, उन्होंने बहुत सारे लोगों ने हमें बताया था, उन्होंने हमें खुद भी जानकारी वो दे रहे थे किस तरीके से लूट का तंत्र चलता है दवाई के नाम पर, जांच के नाम पर, फीस के नाम पर, अन्य अन्य मदों से ये किस तरीके से पैसा वसूलते हैं। तो मैं कहता हूं कि भगवान का दर्जा है, इसमें हम लोगों को उसी तरीके से काम करना चाहिए।
लेकिन BJP के लोग भी तो फिर आपके खिलाफ शुरू हो जाते हैं, अतुल प्रधान का आंदोलन के तमाम सवाल खड़े करने लगते हैं।
मेरा फिर कहना है कि BJP के लोगों को अगर अच्छा नहीं लग रहा तो वो जाकर अस्पतालों में बैठ जाएं और जाकर देखें जो सौ सौ दो दो सौ मरीज आ रहे हैं या सरकारी अस्पतालों की व्यवस्था है। अरे पूछिए ना, जनता का दुख दर्द देखिए, मेडिकल कॉलेज में पर्चा कैसे बनता है, फिर उसके बाद जांच कैसे होती है, कितनी लंबी लाइन लगती है, फिर अस्पताल में डॉक्टर के लिए अगर सर्जन आज उपलब्ध नहीं है फिर एक हफ्ते के लिए बात जाती है, और अगर पाँच का ऑपरेशन होना है, दो का हो गया, तीन का रह गया, तो तीन का फिर एक हफ्ते बाद सरकारी अस्पताल में मौका आएगा। अगर किसी प्राइवेट अस्पताल में जाते हो तो प्राइवेट अस्पताल में जाकर देखिए स्थिति क्या है।
कई नामचीन डॉक्टर हैं, एक दिन में कहते हैं ढाई ढाई सौ, तीन तीन सौ मरीज। अच्छा, कोई बता दे कि तीन सौ मरीज कैसे देख लेगा कोई, और देख भी रहा होगा तो पता नहीं कैसे देख रहा होगा। तो भाजपा के लोग जाएं और वहां जाकर उनकी व्यथा जाने, जो घर बेचकर, भैंस पशु बेचकर, अपनी चीजें गिरवी रखकर, अपना मकान गिरवी रखकर अस्पताल में लाकर खर्च कर दे रहे हैं और उसके बाद भी उनका मरीज नहीं बचता। तो पूछे सवाल
एक बात तो बताइए, इस बार तो ये भी हो रहा है कि टाई बेल्ट और ड्रेस पे भी पहरा लगाने जा रहे हो,
नहीं। मेरा सीधा कहना है, जब सरकार ने सीबीएसई में एनसीईआरटी की बुक्स को मान्यता दे दी कि एनसीईआरटी की बुक रखी जाए, तो फिर ये इस तरह की हर साल किताबों की अदला बदली क्यों? कहीं हमें सस्ती ड्रेस मिल रही है तो सस्ती लेने दें, अगर जूते कहीं से अच्छे सस्ते मिल रहे हैं तो लेने दें, मोजे कहीं से सस्ते मिल रहे हैं तो लेने दें। अगर कहीं से ऐसी पूरे प्रदेश में व्यवस्था होनी चाहिए कि एनसीईआरटी की किताबें जहाँ से सस्ती मिले वहाँ से लेने दें, फीस हर साल कम से कम ना बढ़ाएं। अब मैं पूछना चाहता हूँ कि इन लोगों को अपनी संपत्ति को सार्वजनिक करना चाहिए। ये जो विषय है शिक्षा और स्वास्थ्य का, ये जनता से जुड़ा हुआ विषय है। पहले शिक्षक को दर्जा देते थे भगवान और माता पिता से बड़ा शिक्षक का दर्जा था, और इसी तरह डॉक्टरों का दर्जा था भगवान का। तो आप सोचिए आज वो दर्जे वाले लोग कहाँ हैं, आज उनकी समाज में मान्यता कैसे खत्म हुई है?
दोनों से ही मांग रहे हैं संपत्ति का ब्यौरा।
नहीं नहीं, मैं ये कहता हूं कि जिसको ये लग रहा है कि उनके पास कम है वो दे दे, जिसके पास ज़्यादा है वो ना दे, उसका खुद ही लोग पता कर लेंगे। लेकिन हम तो कह रहे हैं कि अगर सौ रुपये में से, अगर सौ रुपये में से आप सौ रुपये कमा रहे हो और किसी गरीब को, अभी इन्होंने आईएमए में डॉक्टरों ने देखना शुरू किया, मैं तो आपके चैनल के माध्यम से आप भी उन डॉक्टरों से पूछिए कि हमारे आईएमए के साथ ही ये बता दें कि आईएमए में कितने मरीजों को उन्होंने देखा, किसी एक डॉक्टर का नाम का पिछले छः महीने का आप पर्चा निकलवा के लिए आइए।
तो क्या रात दिन,
और फिर आईएमए में वही क्यों देख रहे हो आप? सात दिन में एक दिन अपने क्लिनिक पर फ्री देखो ना किसी को, एक एक हफ्ते में एक दिन, सात दिन में से एक दिन कह दो कि भाई मैं इस दिन फ्री मरीज देखूंगा, तब हम माने बड़ा दिल। हम ये कह रहे हैं कि हफ्ते में मत देखो, चलो पंद्रह दिन कर लो, अरे चलो पंद्रह दिन भी मत करो, एक महीने में अपने क्लिनिक पर फ्री देख लो। अब वहां पर देखेंगे पर्चा दवाई का वहीं पहुंचेगा, जांच के लिए वहीं पहुंचेगा, अस्पताल में वहीं जाएगा, तो तुमने वहां क्या किया भाई? और वहां कितने मरीज देखे? कल आप जरूर चले जाना, अगर वहां पर डॉक्टर्स मरीजों को देख रहे होंगे तो आपको देख के पता लग जाएगा कितने मरीज वहां पर पहुंचे।
क्या रात दिन चलेगा आंदोलन?
निश्चित रूप से रात दिन चलेगा। मैं तो आपके चैनल के माध्यम से, क्योंकि आपकी रीच बड़ी है, आपको सब लोग सुनते हैं सनोज जी, तो मैं तो, क्योंकि आप भी इस मेरठ के रहने वाले हैं, समाज से जुड़े हुए हैं, आपके में भी अंदर वही संस्कार हैं, तो मैं तो आपके माध्यम से, आपके चैनल के माध्यम से जनता से अपील करूंगा कि हर व्यक्ति को हर घर से इसको निकल कर आना चाहिए। इस पर कुछ ना कुछ नियम बने, क्योंकि जब घर में बीमारी आती है, जब बच्चे पढ़ने लिखने लायक होते हैं, तो सबको पता लगता है कि क्या स्थिति कितनी खराब है।
अतुल जी, कितना लंबा आंदोलन चल सकता है आपकी इन मांगों के लिए, जो आप प्राइवेट स्कूल, प्राइवेट हॉस्पिटल, सरकारी अस्पतालों की अव्यवस्थाओं को लेकर?
अच्छा देखिए, आप माहौल नहीं देखेंगे मेरठ और आसपास का, क्या जब से हमने ये आंदोलन किया है, आज के समय में लोग सजग नहीं लगते आपको? लोग, कई संस्थाएं, कई दल पार्टियां इस विषय को लेकर आगे नहीं बढ़ रही, सब बढ़ रहे हैं। तो मैं तो अपनी इसी में ही, मैं तो इसमें अपनी जीत मानता हूं कि हमारे इस विषय पर जिसको हम लेकर चले थे सालों साल से, आज मुझे खुशी होती है कि अन्य अन्य लोग, अन्य अन्य संगठनों के लोग और आम जनता सजग हो गई है। और आपके चैनल से मैं आपके चैनल को विशेष धन्यवाद दूंगा कि पिछली बार हमेशा जब भी जनता की कोई बात आई, आप लोगों ने हमेशा उठाई और हमेशा जनता की बात को ऊपर रखने का काम किया।
मेरठ की जनता से कोई अपील?
मेरी मेरठ की जनता से अपील है कि भाइयों, दोस्तों, कोई जो मुझे छोटा मानता है, बड़ा मानता है, मैं आपके लिए, आपके आने वाले नस्ल के लिए लड़ाई लड़ने जा रहा हूं। मेरा आपसे विशेष अनुरोध है कि भाइयों निकल कर आइए और कम से कम इस पर कैसे नियम बने, कैसे आने वाली नस्लों में सुधार हो, कैसे ये प्राइवेट अस्पतालों की, सरकारी अस्पतालों की और निजी स्कूलों की कैसे व्यवस्था ठीक हो, इसमें सब लोग सहयोग करिए। आइए, जुड़िए और 10 अक्टूबर से आंदोलन को बड़ा करिए। धन्यवाद।
आखिरी सवाल मेरा आपसे यह है कि संजीव वालिया ने पश्चिम उत्तर प्रदेश को अलग राज्य बनाने की मांग उठाई है, क्या आप इस मांग का समर्थन करते हैं या क्या आपकी सोच?
देखिए, कभी-कभी कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो पार्टी तय करती है। हम लोगों की जो सोच है, हम लोगों की सोच हमेशा ये रही है कि मौका मिलना चाहिए। देखिए, बड़ा स्टेट है, बड़े स्टेट की कई अलग-अलग बातें हैं, छोटे स्टेट की भी अलग-अलग बातें हैं। जहां उत्तर प्रदेश की एक धाक है दिल्ली में, और उत्तर प्रदेश को कोई डिनाई नहीं कर सकता। उसी तरीके से आप देखेंगे अलग-अलग जगह जाकर, अलग-अलग जगह जाकर देखेंगे, जैसे Uttarakhand है, स्टेट तो वो भी है, हिमाचल भी स्टेट है, उत्तरा आपके हरियाणा भी स्टेट है, दिल्ली भी स्टेट है, छत्तीसगढ़ भी है, झारखंड भी है, लेकिन उत्तर प्रदेश की धाक बड़ी है। 80 सांसद चुन के जाते हैं, 37 सांसद समाजवादी पार्टी की चुन के गए हैं। तो हम तो उत्तर प्रदेश की महान जनता का धन्यवाद करेंगे और यही बात कहेंगे कि पार्टी इस पर कोई निर्णय लेती है तो बात अलग है।
वैसे आपके हिसाब से निजी आपकी राय जानना चाहूँ तो विभाजन होना चाहिए नहीं?
देखिए, मेरे, मेरा कहना ये, सबसे पहले हाईकोर्ट की बेंच, आ, मेरी व्यक्तिगत राय अगर देखें तो पश्चिमी उत्तर प्रदेश में आनी चाहिए। महंगा न्याय मिलना ये भी खतरनाक चीज़ है। तो हमारी मंशा तो यही रहेगी कि आ, फैसिलिटी आ, जो है मिले लोगों को और बेहतर समय बने आगे।
लेकिन आपकी बातों से तो लगता है आप चाहते हैं कि जो 80 सीटें वो 80 ही रहें। कह रहे हैं कि धाक एक मजबूत।
नहीं, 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 उत्तर प्रदेश की धाक तो है, उत्तर प्रदेश का एक बड़ा नाम है। कभी-कभी देखेंगे आप कितने प्रधानमंत्री बनने का मौका मिला है। तो अगर उत्तर प्रदेश अलग-अलग होता तो प्रधानमंत्री का नाम उत्तर प्रदेश के नाम से नहीं जाना जाता, फिर कोई स्टेट के नाम से जाना जाता। तो हमारी अपनी, मैं, मैं ये नहीं कह रहा कि आम लोगों की राय हो सकती है, सबकी अपनी अलग-अलग राय है, लेकिन मैं सोचता हूँ कि उत्तर प्रदेश ताकतवर रहे।
बहुत बहुत शुक्रिया। तो देखिए, समाजवादी पार्टी के विधायक अतुल प्रधान किस तरीके से कह रहे हैं कि 10 अक्टूबर से जो आंदोलन होने जा रहा है, जनता से सीधी अपील की है कि सड़कों पर उतरें, उनका साथ दें, वो जनहित के मुद्दों पर लड़ रहे हैं। और जब पश्चिमी उत्तर प्रदेश को अलग राज्य बनाए जाने की जो मांग उठ रही है, जब उस पर सवाल किया तो बोले कि 80 सांसद देता है उत्तर प्रदेश, दमदार है उत्तर प्रदेश और दमदार ही रहना चाहिए। यानी उनका इशारा साफ है कि उत्तर प्रदेश का विभाजन नहीं होना चाहिए।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।